अब स्वामी जी योगा भ्यास के बाद बात आती है उस घरेलू उपाई की उस नुफके की जो हर्णिया की परिशानी को दूर कड़े में कारगर है तो स्वामी जी वो उपाई क्या है आप वो हमाई दर्शकों को समझाएं तो देखो मैं यह उपाई बताता हूँ आप कल का कारिक्रम बता दो बहुत जवर्दा साज का उपाई स्वामी जी आप उपाई बताएं तब तक हम बता देते हैं कि कल के कारिक्रम में क्या खास रहने वाला है अर्थराइटिस पर नया खिलासा गठिया से बड़ा हार्ट अटाक का खत्रा सेल्स डेट होने से बोन्स हुई कमजोर नाचरोपैथी से कैसे टलेगा स्ट्रोक योग शिघटेगा बोन्स डेट का रिस्क स्वामी रामदेव करेंगे अर्थराइटिस पूरी तरह से क्योर देखे कल सुभा इंडिया टीवी पर साथ बच कर 56 मिनट कर स्वामी रामदेव के साथ तो देखो ये एक तो हरड बहेडा आवला अब फ्रेस मिल रहे हैं सूखे मिल जाएं हरड बहेडा आवला ये बड़ी हरड है ये छोटी हरड है फिर ये भूम्यावला पुनरनवा मकोई और ये अमरूद के पत्ते और अनार के पत्ते इनका हरड, बहेडा, आवला, तिर्फला डाल लें इसमें, भूमियावला, उनरनवा, मकोई, और इसमें अमरूद और ये पत्ते डालें अनार के, और इसका एक काढ़ा बना करके पी लें, अब काढ़े से ज्यादा अच्छा होता है, इसका जूस भी बना करके पी आ जा सकता हम दोनों ही विकल्प इसलिए बता दे रहे हैं, तो सूखावा आमला, सूखावा हरड, चूकि मैंने देखा है, और सूखावा बहेडा, इन तीनों को भीगो के या उबाल के फिर इस्तमाल किया जा सकता है, या ताज़ा ही इस्तमाल करना है हाँ, इसलिए मैंने बोला, ये हरड ताजी है, ये बहेडा ताजा है, ये आमला, ये हरड और ये बहेडा, ये सूखा है, सूखा भी प्रयोग कर सकते हैं, और ये जड़ी बूट या भी भूमिया आमला पॉनर नवा, ये सूखी, सर्वकल्प क्वास की रूप में हमने इसलिए बार इसका सर्वकल्प क्वास के इंट्रेशनल जनर्म हमने रिश्रस पेपर भी छापा है, कि हर्निया से लेकर के लिवर सीरोसिस, फैटी लिवर, हैपिटाइटिस, तमाम आतों की बिमारियों के लिए इससे बढ़िया कोई दूसरा उपाई हो नहीं सकता, आफट फिप्टी समाचारा आप सनाव, कर साथ बज़ के छपन मिन्ट पर फिर मिलेगे। बहुत बहुत धन्यवाद स्वांजी।